हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। और क्लास 12thchemistry NCERT में चैप्टर 12 स्टार्ट हो चुका है, यानी अध्याय 12 आपका शुरू होने वाला है बच्चों। और आज के इस लेक्चर में हम मुख्य रूप से बात करेंगे एल्डिहाइड और कीटोन का नामकरण, ठीक है। क्योंकि हम इस चैप्टर को स्टार्ट करने जा रहे हैं तो पहले हम नामकरण सीखेंगे कि किसी भी यौगिक का नाम कैसे जानेंगे। यदि आपको नाम ही नहीं पता तो फिर आप कैसे इस चैप्टर को पढ़ पाओगे बच्चों। इसलिए सबसे पहले हम नाम देखेंगे और कुछ इसका बेसिक जानकारी। कार्बोक्सिलिक अम्ल अलग है, देखिए इसको दो भागों में बांटा गया। जो चैप्टर आपका 12 है इसको दो भाग में हम अध्ययन भी करेंगे। आपका एक पार्ट रहेगा एल्डिहाइड और कीटोन, जो साथों साथ चलेगा, बनाने की विधि, रासायनिक अपक्रिया, सब कुछ एल्डिहाइड कीटोन का साथ चलेगा। इसलिए आज हम IUPAC नॉमेनक्लेचर में एल्डिहाइड और कीटोन को समझ लेंगे। इसके बाद जब कार्बोक्सिलिक अम्ल स्टार्ट करेंगे तो उसमें भी IUPAC नॉमेनक्लेचर आपको समझाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों, एल्डिहाइड, कीटोन तथा कार्बोक्सिलिक अम्ल चैप्टर का नाम है। तो सबसे पहले एल्डिहाइड और कीटोन के बारे में समझिए। तो एल्डिहाइड व कीटोन दोनों का सामान्य सूत्र C N H two N O होता है। C N H two N O का मतलब क्या होता है मैं यहाँ पे आपको समझाऊंगा। जैसे बच्चों यहाँ पर लिख देता हूं C N H two N O, इसका मतलब ये है कि यदि एन का मान एक हो, एन का मान एक हो तो कितना हो जाएगा, सी एक हो जाएगा। हालांकि एक के लिए हमारा बन नहीं सकता, इसलिए आप दो लेकर चलो। एक के लिए ये हमारा यौगिक नहीं बनेगा, ठीक है, बिल्कुल नहीं बन सकता, क्योंकि ये पहचान है कि एल्डिहाइड और कीटोन, जैसे एक के लिए बात करूं मैं तो एच सी एच ओ ऐसा हो सकता है, तो दोनों चीज नहीं बन सकता। एल्डिहाइड बन सकता है। एल्डिहाइड कैसे, एच सी एच ओ, ये फॉर्मेल्डिहाइड बनेगा। कैसे, सी वन एच और टू ओ, इसको यदि मैं कहूं तो एच सी एच ओ, इसका नाम है फॉर्मेल्डिहाइड। लेकिन कीटोन नहीं बन सकता। कीटोन के लिए दो कार्बन होना आवश्यक है, कीटोन के लिए दो कार्बन होना आवश्यक है, इसलिए कीटोन तो नहीं बन सकता, फॉर्मेल्डिहाइड बन सकता है। जैसे मैं कह दूं एन बराबर दो हो जाए बच्चों, एन बराबर दो तो कितना हो जाएगा, दो रखूंगा तो सी टू एच, दो का दो से गुणा दो दूना चार ओ, ये हो गया, ठीक है। इससे मैं एल्डिहाइड का नाम भी दे दूंगा, कीटोन भी बना दूंगा, बिल्कुल चिंता ना करें। गले में खराश है थोड़ा सा, लेकिन लेक्चर पूरा देखिएगा। एल्डिहाइड और कीटोन के बारे में चर्चा करेंगे, कुछ बेसिक चीजें चल रही है। एन बराबर मैं यहां पे तीन कर दूं तो फिर बच्चों यौगिक कौन सा बनेगा, C three H six O, बिल्कुल चिंता ना करें।
एल्डिहाइड और कीटोन का दोनों का सामान्य सूत्र ये होता है, इसके आधार पर आगे हम समझेंगे। दोनों में कार्बोनिल समूह होता है, मतलब कार्बन के साथ ऑक्सीजन जुड़ा, जुड़ा रहेगा, वो भी द्विबंध के साथ, मतलब कार्बन और ऑक्सीजन के साथ द्विबंध का निर्माण होगा। एल्डिहाइड व कीटोन को कार्बोनिल यौगिक भी कहते हैं, मतलब कार्बोनिल यौगिक यदि आपसे कोई कह दे तो एल्डिहाइड और कीटोन, जिसमें कार्बन के साथ ऑक्सीजन द्विबंध के साथ जुड़ा होगा वो आपका कार्बोनिल समूह कहलाएगा। ठीक है, चलिए अब कुछ यौगिक मैं लेकर चलूं तब तो कुछ समझ में आएगा कि हाँ सर ये क्या बता रहे हो, हमें कुछ तो अभी समझ में नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले मैं मान के चलता हूं दो कार्बन का एक यौगिक है C two H four O, इससे मुझे बनाना है क्या, एल्डिहाइड और कीटोन। तो एल्डिहाइड की बात आ जाए बच्चों, एल्डिहाइड ऐसा नहीं होता है, ऐसा होता है एल्डिहाइड। एल्डिहाइड में आपका सी एच ओ समूह रहेगा, कीटोन में ये सी डबल वन ओ रहेगा, लेकिन इसमें दो एल्किल ग्रुप होंगे। दो एल्किल ग्रुप में कितने भी कार्बन के हो सकते हैं, ये आपकी मर्जी है, कितना जोड़ना चाहो जोड़ सकते हो आप। एल्डिहाइड में सी एच ओ समूह रहेगा, इसके साथ कोई ना कोई एल्किल ग्रुप जुड़ा रहेगा। अब जैसे मेरे पास सी टू एच फोर ओ है, ठीक है, सी टू एच फोर ओ है, इससे मुझे बनाना है, तो यदि मैं एल्डिहाइड बनाऊं तो सी एच थ्री आप कहोगे सी एच ओ, लेकिन यदि मैं कह दूं कि इससे दो एल्किल ग्रुप जोड़ दूं C H three C H three और सी डबल बॉन्ड ओ, क्या यह संभव है? नहीं है संभव, इससे संभव नहीं है। इसलिए दो कार्बन का भी यदि कोई कार्बोनिल समूह यौगिक रूप से है तो वो आपका कीटोन नहीं है, सिंपल। तो कीटोन के लिए कहां चलेंगे सर? तीन कार्बन लेना पड़ेगा, सी थ्री एच तीन दूना छह कर दो ओ, इससे दो कार्बन है तो C H three C H three और सी डबल बॉन्ड ओ। अब देखो सी थ्री है, एच सिक्स है, सी थ्री मतलब तीन, एच छह सही ऑक्सीजन, तो ये हमारा एसीटोन इसे बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एसीटोन। ये एक बार नहीं बच्चों, बार बार देखने को मिलेगा इस चैप्टर में। इसके पहले भी एसीटोन कई बार आया है। एसीटोन से द्वितीयक एल्कोहल बनाते हैं हम, समझ रहे हो? तो एसीटोन कई बार आया है और बार बार आता भी रहेगा।
तो ये एसीटोन है और कार्बन के साथ, अच्छा एक चीज और है, सब कुछ पढ़ लिए लेकिन अभी ये नहीं पहचान पाए कि एल्डिहाइड कौन सा यौगिक और कीटोन कौन सा यौगिक, ये सबसे बड़ा कंफ्यूजन है। ठीक है, दोनों को हम जानते हैं कि कार्बन के साथ द्विबंध ऑक्सीजन, कार्बन के साथ द्विबंध ऑक्सीजन, लेकिन यदि एक आर और एक एच जुड़ा तो ये एल्डिहाइड है बच्चों, और यदि इस कार्बन के साथ दोनों में एल्किल ग्रुप है तो फिर ये कीटोन है। क्या है? कीटोन है। पहचानते चलो, नामनक्लेचर पढ़ेंगे, बिल्कुल चिंता ना करो, लेकिन अभी जो हम बता रहे हैं वो चीज पढ़ो। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। IUPAC नामनक्लेचर देखेंगे बच्चों, बिल्कुल आप चिंता ना करें। अभी तो सिर्फ हम बेसिक चीजें देख रहे हैं कि कैसे पहचानोगे कि एसीटोन है या कीटोन है, कैसे जानोगे कि एल्डिहाइड है। तो फिर ये एल्डिहाइड है यदि कार्बन के साथ एक साइड एल्किल ग्रुप और इस कार्बन के साथ आपका क्या जुड़ा है, एच, मतलब यहां पे आर है और सी एच ओ हो गया, ये मेरा बच्चों एल्डिहाइड है। लेकिन यहां पर ये कीटोन है, यहां पे एच नहीं है, तो दो एल्किल ग्रुप जुड़ना आवश्यक है। दो एल्किल ग्रुप होना ही चाहिए तभी वो कीटोन कहलाएगा, अन्यथा वो कीटोन नहीं कहलाएगा। चीजें क्लियर है, यहां तक समझ गए। अभी तो मुख्य रूप से हम बात कर रहे थे कि एल्डिहाइड और कीटोन पहचानोगे कैसे। कार्बोक्सिलिक अम्ल, इसमें भी आपका कार्बन द्विबंध के साथ जुड़ा रहता है, एक साइड एल्किल ग्रुप है, और बच्चों एल्डिहाइड में एच था और इसमें OH है। तीनों का पहचान है, तीनों का पहचान है, तीनों में कार्बन है, तीनों में ऑक्सीजन है, तीनों में दो बंध बना है, लेकिन थोड़ा सा टाइप अलग अलग है। टाइप कैसा अलग है एक बार समझा दो सर। टाइप मैंने कहा कार्बन द्विबंध के साथ ऑक्सीजन, कार्बन द्विबंध के साथ ऑक्सीजन, कार्बन द्विबंध के साथ ऑक्सीजन। बच्चों यदि एक एल्किल ग्रुप है और इसके साथ एच जुड़ा है तो फिर ये हमारा एल्डिहाइड है। यदि कार्बन के साथ दो एल्किल ग्रुप है तो फिर ये हमारा कीटोन है। यदि कार्बन के साथ एक एल्किल ग्रुप है और एक OH जुड़ा है तो फिर ये कार्बोक्सिलिक अम्ल है। बच्चों पहचानने की कोई दिक्कत ही नहीं है। कुल मिलाकर के इसके यदि पहचान की बात करें तो आर सी एच ओ और यहां पर बच्चों आर सी ओ आर या आर आर सी ओ, अब यहां पे आर सी ओ ओ एच, ये लो कुछ इस प्रकार से हमारा फंडा है। समझ रहे हो ना, चीजें क्लियर है, समझ में आएगा एक एक करके, बिल्कुल चिंता ना करें। जो हमारा कीटोन होता है ये दो प्रकार से होता है। कीटोन का प्रकार भी आप समझ लो। कीटोन के दो प्रकार इस प्रकार से, एक सममित और एक असममित। सममित का मतलब जैसे मैं कह देता सी एच थ्री है यहां पे और सी ओ सी एच थ्री, मतलब यहां पे दोनों सेम एल्किल ग्रुप है, तो ये हमारा सममित कीटोन है। कैसा? सममित कीटोन।
कहने का मतलब इसमें कार्बोक्सिल समूह में जो एल्किल ग्रुप है वो दोनों समूह में समान है, मतलब दोनों समान समूह के हैं। जैसे मैं कह देता यहां पे C two H five C O C two H five, तो डाई है दो, तो डाई एथिल कीटोन है, तो ये हमारा भाई सममित है डाई एथिल कीटोन, और इसको डाई मेथिल कीटोन कह सकते हैं, एसीटोन भी कहते हैं। Di ethyl ketone, di ethyl ketone. कहोगे सर ये सब चीज इतना टाइम वेस्ट क्यों कर रहे हो? सब पढ़ाना पड़ेगा, एक एक चीजें समझना पड़ेगा बच्चों, समझ रहे हैं, ऐसे नहीं होने वाला, कोई दिक्कत तो नहीं। दो चार ऐसे भी यौगिक है जिनका सामान्य नामकरण आपको पता होना चाहिए एल्डिहाइड का। तो चलिए शुरू करते हैं फिर नामकरण। सबसे पहले अपन एल्डिहाइडों का नामकरण पढ़ेंगे, इसके बाद बच्चों क्या कीटोन का नामकरण पढ़ लेंगे। चलिए शुरू करें। चलो तो आप लोग हेडिंग लगाओ। अच्छा, सममित असममित दोनों चीज समझ गए ना? अच्छा, सममित मैंने बता दिया, असममित नहीं बताया। सम-, सममित मतलब दोनों सेम है। असममित में जैसे एक साइड आप सी एच थ्री जोड़ दो, सी ओ और सी टू एच फाइव, तो फिर ये असममित हो जाएगा, असममित कीटोन। मतलब ऐसे कार्बोनिल समूह में जिसमें दोनों एल्किल ग्रुप भिन्न हो, तो उसे फिर हम क्या बोलेंगे बच्चों? असममित। क्या बोलेंगे? असममित। क्या बोलेंगे? असममित। समझ रहे हो, कोई दिक्कत तो नहीं? चलो अब बात करते हैं, यहां पर थोड़ा सा सामान्य नामकरण, अ, देखेंगे। दो चार ही यौगिक का सामान्य नामकरण, अ, मतलब आपको पता होना चाहिए, बाकी तो IUPAC अच्छे तरीके से पता होगा। चलिए, सामान्य पद्धति में क्या होता है, सीएचओ समूह युक्त यौगिक, ये देखो सीएचओ समूह है जिसमें भी है, मतलब कार्बन ऑक्सीजन के साथ द्विबंध युक्त है और हाइड्रोजन के साथ जुड़ा है। समूह युक्त यौगिक को समूह पद्धति में एल्डिहाइड कहा जाता है, मतलब सीएचओ है तो एल्डिहाइड इसे कह देंगे। इन्हें बसी अम्लों का अपचायक उत्पाद माना जाता है, मतलब हम अपचयन कर देंगे बसी अम्ल का, तो सिंपल है, ये प्राप्त हो जाएगा, है ना, कोई दिक्कत तो नहीं। चलो, अतः नामकरण करने के लिए इक अम्ल के स्थान पर एल्डिहाइड लिखा जाता है। मतलब जैसे हमारे पास कोई ओइक अम्ल है तो इक अम्ल हटा करके हम उसके स्थान पर, अम्ल के स्थान पर एल्डिहाइड लिख देंगे, ठीक है। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, हम आपको बताते हैं कैसे बात कर रहा है भाई साहब। जैसे H C O O H ये फार्मिक अम्ल है, तो एक हटा करके फार्मिक एल्डिहाइड जोड़ दो तो फार्म एल्डिहाइड हो जाएगा। एक हटाना है ना, एक हटाना है तो फार्म एल्डिहाइड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? फार्म एल्डिहाइड हो जाएगा। और पर, यहाँ पे एसिटिक अम्ल है, एक को आप एल, एक को हटाकर एल्डिहाइड जोड़ दो तो एसिट एल्डिहाइड हो जाएगा। यहां पे एक को हटा करके हमने एल्डिहाइड जोड़ा तो फार्म एल्डिहाइड हो गया। यहां से एक को हटा करके एल्डिहाइड जोड़ दिया तो एसिट एल्डिहाइड हो जाएगा। ऐसे बहुत सारे हैं, समझ रहे हैं, ऐसे बहुत सारे यौगिक मिलेंगे। जैसे सबसे अच्छा यहां पर मैं आपको बता देता हूं तो मजा भी आ जाएगा। यहां पर देखना आप लोग, ठीक है, यहां पर देखो एक कार्बन का है तो फॉर्मेल्डिहाइड, दो कार्बन है तो एसिटल्डिहाइड, तीन कार्बन है तो प्रोपियोनिक एल्डिहाइड, यानी प्रोपियोनिक अम्ल होता है तो एक हटाना है तो प्रोपेन एल्डिहाइड या प्रोपियोन एल्डिहाइड, ठीक है। यहाँ पे चार है, नॉर्मल है, एक सीधी श्रृंखला तो नॉर्मल ब्यूट्रेल्डिहाइड। ऐसे फिर आप कर सकते हो, आगे भी कर सकते हो, लेकिन आपको कितने यौगिक याद करना है अच्छे तरीके से, दो, एक फॉर्मेल्डिहाइड एक एसिटल्डिहाइड। हाँ हाँ अच्छे तरीके से, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, एक मिनट में नहीं, अच्छे तरीके से। एच सी एच ओ का नाम पता होना चाहिए, फॉर्मेल्डिहाइड, C H three C H O को एसिटल्डिहाइड बार बार देखने को मिलेगा और कुछ भी नहीं। समझ रहे हो, कोई दिक्कत तो नहीं? चलो इसके बाद हम और कुछ भी नहीं देखेंगे, हम जो मुख्य रूप से देखना चाहते हैं, जो आपसे बनना चाहिए, दुनिया भर की पंचायत कुछ भी नहीं बच्चों, अल्फा बीटा गामा वो अपने मैटर पर चलेगा। अभी आपको समझना है IUPAC। IUPAC में क्या करते हैं, बस एल्केन में एन को हटा करके अल जोड़ना है, एल्केन में एन को हटाकर अल जोड़ना और कुछ भी नहीं। क्या जोड़ना है, अल जोड़ना है। कैसे सर, हम समझ नहीं पा रहे। जैसे हमने कहा भाई ये हमारे पास मान लीजिए एच सी एच ओ है, ठीक है, एक कार्बन है, फिर C H three C H O है, यहाँ पे दो कार्बन है, फिर C two H five C H O, यहाँ पे तीन कार्बन है, यहाँ पे प्यारे बच्चों C three H seven C H O, यहाँ पे चार कार्बन है, फिर आप कर दो सी फोर एच नाइन, यहाँ पे कितने कार्बन हो गए, पांच कार्बन हो गए। इनका IUPAC नॉमेनक्लेचर कैसे होगा, बिल्कुल चिंता ना करें। एक कार्बन में होता है मेथेन, तो एन हटाओ नल जोड़ दो तो मेथेनल, इसका नाम हो जाएगा बच्चों मेथेनल। क्या हो जाएगा, मेथेनल, सही है। इसका नाम दो कार्बन तो एथेन से तो एथेनल, क्या हो जाएगा, एथेनल। यहां पे तीन कार्बन तो प्रोपेनल, क्या, प्रोपेनल, बस, है ना। यहां पे कितने कार्बन, तो तीन एक चार, तो ब्यूटेनल, क्या बच्चों, ब्यूटेनल, है ना। और फिर पांच कार्बन तो पेंटेनल। अरे यार कितना सिंपल है, ऐसा हो गया, पेंटेनल हो गया, समझ रहे हैं। चलो कुछ और हम देख लेते हैं जो मजेदार की चीजें हैं। जैसे कुछ इस प्रकार से यौगिक मिल गया कि सी एच थ्री हो गया बच्चों, सी एच टू हो गया, सी एच, यहाँ पे सी एच थ्री हो गया और यहाँ पे सी एच हो गया। तो नंबरिंग यहाँ से करेंगे, सीधा सिंपल, सबसे लंबी चैन श्रृंखला। फिर यहाँ पर देखो दो नंबर पे यहाँ पे एक्स्ट्रा कोई ग्रुप है तो दो नंबर पे मेथिल जुड़ा है, एक कार्बन का एल्किल ग्रुप मेथिल, दो नंबर पे मेथिल है, ठीक है, दो मेथिल हो गया। मेथ एथ प्रो ब्यूट, तो ब्यूट ब्यूट है ना, सही है ना, देख लो जरा, ब्यूटेनल कर दो डायरेक्ट एक नंबर पर, या ब्यूटेन वन अल, ठीक है, ब्यूट वन अल, ऐसा भी तो कर सकते हो आप लोग।
ठीक है, ब्यूट वन अल भी कर सकते हो, ब्यूटेनल कर सकते हो, एक नंबर पे जुड़ा है, तो इस प्रकार से एल्डिहाइड का नामकरण कर सकते हो। और कई सारे मैं दे सकता हूं, कोई दिक्कत नहीं है, आपको समझना है तो और समझ सकते हो। जैसे यहाँ पे सी एच थ्री है, यहाँ पे सी एच थ्री जोड़ देता हूँ, फिर यहाँ पर आपका सी एच टू है, फिर सी एच टू है, फिर आपका मान लीजिए सी एच है, फिर सी एच थ्री है और फिर सी एच ओ है। नंबरिंग वही से करना है जहां पे सी एच हो, तो एक दो तीन चार पांच छह, छह कार्बन का श्रृंखला हो गया। अब इस पे देखना है कि दो नंबर पे भी मेथिल जुड़ा है और तीन नंबर पे, पांच नंबर पे, तो दो और पांच नंबर पे दो ठो जुड़े हैं, इसलिए डाई बोल देंगे इसको। दो को डाई, तीन को ट्राई, डाई मेथिल हो गया। दो नंबर पे, पांच नंबर पे डाई मेथिल, फिर meth eth prop but pent hex, तो हेक्से नल, ऐसा तो IUPAC नोमेनक्लेचर। अल जोड़ते हैं, क्या जोड़ते हैं? अल जोड़ते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं है। IUPAC नोमेनक्लेचर बस हो गया भाई, और कुछ भी नहीं, इतना ही तो है। इस पद्धति में एल्डिहाइड को एल्कोनो, एल्केनों का व्युत्पन्न माना जाता है। आर सी एच ओ को एल्केनल कहते हैं, अल जोड़ना है, है ना, तो कोई दिक्कत तो नहीं। जैसे सी एच ओ फोर है तो मेथेन है तो मेथेनल, एथेन एक कार्बन तो एथेनल, प्रोपेन दो कार्बन तो प्रोपेनल, ब्यूटेनल, पेंटेनल, ऐसे कई सारे यौगिक मिल जाएंगे। जैसे यहाँ पर तो उदाहरण आपको देखने को मिल ही जाएगा, एक कार्बन तो मेथेनल, दो कार्बन एथेनल, तीन कार्बन प्रोपेनल, फिर ब्यूटेनल, ऐसे कुछ करके आप नामकरण पढ़ सकते हो। चलिए यहां तक क्लियर है, यहां तक यदि समझ में आ गया हो भाई साहब। अब हम कीटोन देख लेते हैं, क्योंकि कीटोन भी पढ़ना हमको साथ साथ में, तो कीटोन का नामकरण तो पता होना चाहिए। तो यहां पर एलिफेटिक कीटोनों का नामकरण देखेंगे। कीटोन में क्या होता है भाई, कार्बोनिल समूह सी और ऑक्सीजन के बाद द्विबंध होता है ना, माना जाता है इसमें दोनों एल्किल ग्रुप होंगे। ये देख सकते हो यहां भी आर, यहां भी आर, तो दोनों एल्किल ग्रुप होंगे। कीटोन में दोनों एल्किल ग्रुप होते हैं, जबकि एल्डिहाइड मैंने आपको बताया था कि यदि एक कार्बन है तो इसके साथ एल्किल ग्रुप है तो एक के साथ हाइड्रोजन ग्रुप है, हाइड्रोजन जुड़ा रहेगा। इसको डाई एल्किल या एल्किल एरिल कीटोन कहा जाता है। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल, थोड़ा सा यदि बच्चों आपको पता है कुछ भी नहीं, डाई एल्किल या एल्किल एरिल कीटोन, बहुत ही सिंपल है। देखो थोड़ा समझना, जैसे मैंने कहा सी एच थ्री और ये सी एच थ्री और इसको मैंने कहा कार्बन के साथ द्विबंध, ये एसीटोन है। तो देखो दो आपके पास मेथिल है, तो डाई मेथिल और बच्चों ये क्या है, कीटोन है ना, क्या कीटोन, ये साधारण नामकरण, बहुत ही सिंपल है, ठीक है, ये साधारण नामकरण है और इसको एसीटोन व्यापारिक रूप से बोलते हैं। तैयार कर लो, एसीटोन भी कहते हैं, पता होना चाहिए। इसके जगह कोई और यौगिक हो जाता, जैसे यहां पर बोलते हैं सी टू एच फाइव है, सी टू एच फाइव है, तो फिर क्या कहते हैं, दो कार्बन है मतलब सेम सेम है, तो दो है तो डाई, ये बच्चों एथिल है तो डाई एथिल, कीटोन है। क्या कीटोन? Di ethyl कीटोन, सिंपल है, डाई एथिल कीटोन। अब यदि ऐसा हो जाता कि यहाँ पे सी एच थ्री हो जाता और मान लो सी ओ और सी टू एच फाइव, दो चीज जुड़ गया, एक तो सी टू एच फाइव और सी एच थ्री, तो फिर क्या हो जाएगा, पहले अल्फाबेट में एथिल नाम आएगा तो एथिल, इसका नाम है मेथिल, एथिल मेथिल कीटोन। क्या बच्चों, एथिल मेथिल मेथिल कीटोन, साधारण नामकरण है, थोड़ा समझो। एथिल मेथिल कीटोन हो गया, ऐसे तो मिल सकते हैं और ऐसे मिलेंगे, ज्यादा आपको मिलने वाले नहीं है। जो मैं करा रहा हूं आपके सिलेबस में उतना ही है, लंबा चौड़ा नहीं, जितना आपके सिलेबस में है जितना काम आ सके। ज्यादा करा भी दूंगा तो आपके मन में दिक्कत हो जाएगी। अब देखो बच्चों, यहां पे मैं जोड़ देता सी एच थ्री और इधर एरिल्स जोड़ देता सी सिक्स एच फाइव और ये हो गया, तो फिर क्या हो जाता, ये मेथिल है और ये फेनिल है, फेनिल बाद में आता है अल्फाबेट में, इसलिए यहाँ पे मेथिल फेनिल और क्या है, ये कीटोन है, तो कीटोन हो गया। अब तो बन ही जाएगा यार, किसी को ढूंढने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। यहाँ पे मैं कहता सी सिक्स एच फाइव, फिर सी सिक्स एच फाइव और भैया कीटोन है, तो फिर इसका नाम क्या हो जाएगा, दो ठो फेनिल है तो डाईफेनिल, सेम है ना, तो डाईफेनिल, क्या डाईफेनिल कीटोन। भाई सिंगल को मोनो, दो को डाई, तीन को tri, tetra, penta, hexa, hepta, ऐसे आते हैं बच्चों। समझ में आ गया, चीजें क्लियर है। तो सामान्य नामकरण में क्या करते हैं, देखो जरा, डाई मेथिल कीटोन, एसीटोन इसे बोलते हैं। यहाँ पे एथिल है और मेथिल है तो कीटोन, यहाँ पर फेनिल है और मेथिल है तो फे-, मेथिल फेनिल कीटोन, इसे एसिटोफिनॉन बोलते हैं, एसिटोफिनॉन, ठीक है। और यहाँ पे दोनों है तो डाईफेनिल कीटोन, बेंजोफिनॉन बोलते हैं, क्या बेंजोफिनॉन। ये साधारण नामकरण है। इसके यदि हम IUPAC नॉमेनक्लेचर करेंगे तो क्या होगा, थोड़ा समझो। इसमें एल्केन के एन के स्थान पर एनोन जोड़ दिया जाता है, एनोन मतलब एल्केनोन, ओन कुल मिलाकर के ओन जोड़ना है, मतलब एन जैसे हटाएंगे तो एनोन हो जाएगा, तो कुल मिलाकर के लास्ट में एन में ओन जोड़ना है, खत्म कहानी, और कुछ भी नहीं, एन के स्थान पर एनोन, सिंपल है, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं। कब समझ में आएगा, मजा आएगा। देखो जरा, जैसे यहां पर देखो जरा, यहां पर तीन कार्बन है, तीन कार्बन है तो मेथ एथ प्रोप तो प्रोपेनोन, जब चार कार्बन हो जाएगा तो ब्यूटेनोन हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। नंबरिंग भी कर सकते हो आप लोग, नंबरिंग भी कर सकते हो। तो यहां पर मैंने कहा कि भाई साहब सी एच थ्री है और सी ओ है, सी एच थ्री है, तो कितने कार्बन हो गए बच्चों, एक दो तीन, तो प्रोपेनोन हो गया, क्या प्रोपेनोन हो गया, ठीक है। इधर मैं सी टू एच फाइव जोड़ देता और सी ओ ही रहता, सी एच थ्री, तो कितने कार्बन, तो एक दो तीन चार, तो चार हो जाता, मेथ एथ प्रो ब्यूट, तो ब्यूटेनोन हो जाता, क्या हो जाता, ब्यूटेनोन हो जाता, ऐसे। लेकिन कुछ नंबर के आधार पर भी हम इसका नामकरण, नामकरण कर सकते हैं, जैसे कई सारे लंब-, लंबे चयन है, तो फिर आप क्या करोगे, जैसे देखो यहाँ पे मैं कहता सी एच थ्री जुड़ा है, सी एच टू जुड़ा है, सी एच टू जुड़ा है, फिर यहाँ पे सी ओ जुड़ा है, फिर सी एच थ्री जुड़ा है, फिर दिक्कत हो जाएगा कि अब कैसे करें सर, इतनी लंबी चौड़ी श्रृंखला। तो देखो IUPAC नोमेनक्लेचर में तो कितने कार्बन है, एक, नंबरिंग वहां से करो जहां से पास पड़े, दो तीन चार पाँच, इधर से चार नंबर पड़ता है, इसलिए इधर से दो नंबर पे, इसलिए नंबरिंग इधर से करो आप लोग। तो कितना हो जाएगा बच्चों, यहाँ मेथ एथ प्रो ब्यूट पेंट, तो पेंट हो जाएगा, पेंट। फिर आप देखो कितने नंबर पे, दो नंबर पर ओन, बस, ठीक है। ऐसा ऐसा आप IUPAC नोमेनक्लेचर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यदि कुछ ऐसा होता तो C H three, C H two और फिर सी ओ हो जाता, फिर सी एच टू, फिर सी एच टू, फिर सी एच थ्री। किधर से नंबरिंग करेंगे, पास किधर से पड़ेगा, इलेवेंथ क्लास में सब बच्चा पढ़ा है, किधर से पास पड़ेगा, इधर से ना, एक दो तीन नंबर में, इधर से एक दो तीन चार, तो चार पाँच छः। तो देखो बच्चों कितने हेक्स, तो हेक्स कर दिया हमने। फिर ये कितने नंबर पे, तीन, तो तीन ऑन हो गया, बस यही तो है IUPAC नोमेनक्लेचर, कुछ है ही नहीं है। तो मुख्य रूप से आपको मिलेगा C H three C O C H three, ये है एसीटोन, ठीक है। इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं, ये आपको एक बार नहीं हजार बार देखने को मिलेगा। तो ये हो गया कीटोन का भी नामकरण। आप लोग देख सकते हो चार्ट बना है, आप लोग लिख भी सकते हो। ज्यादा लंबा चौड़ा मैं नहीं कह रहा हूं, जितना मैं अभी कह रहा हूं उतना आप पढ़ लो बच्चों, क्योंकि आगे चल करके जो भी एग्जाम्पल में आएंगे तो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। कुछ और यौगिक याद कर लो आप लोग, जैसे मैं यहाँ पर बेंजल्डिहाइड की बात करूं तो यदि मेरे पास ये बेंजीन रिंग है फेनिल में और आप जोड़ दो क्या सी एच ओ, तो ये है बेंजल्डिहाइड, बिल्कुल तैयार कर लो बेंजल्डिहाइड, ये आपको मिलना ही मिलना है, ठीक है, बेंजल्डिहाइड। और फिर जो एग्जाम में आता जाएगा, अच्छा एक चीज और है, एसिटोफिनोन तो आप लोग पढ़ ही लिए हो, जिसे सी सिक्स एच फाइव है और सी ओ है, सी एच थ्री है, इसको आप ऐसा भी कह सकते हो मेथिल फेनिल कीटोन एसिटोफिनोन, ठीक है, ठीक है। और बेंजोफिनोन भी पढ़ा आपने, ठीक, वैसे मैंने सब करा दिया है। बेंजोफिनोन का मतलब ये है कि diphenyl ketone C six H five C O C six H five, ये हमारा बेंजोफिनोन है या डाइफेनिल कीटोन है। ये चीज जो एग्जाम में आ सकता है, है ना। ऐसे भाई नाम पता होना चाहिए, तभी तो आप इस चैप्टर को समझ पाओगे, क्योंकि हम कोशिश यही करेंगे कि आपको बेहतरीन रूप से समझा सके। जो काम का है बिल्कुल आप तैयार कर लें, और ऐसी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पहला लेक्चर है इस चैप्टर का, और सीधे हम आगे बात करेंगे इसमें बनाने की विधियों में, ठीक है, जो काम का चीज़ है, जो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा, और क्रम क्रम से आपके लेक्चर मिल जाएंगे, बिल्कुल आप चिंता ना करें। जिनको बहुत ही फास्ट है तो पुराने वीडियो देखें और बेहतर रूप से तैयारी करें, ठीक है बच्चों। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।